दोस्तो फाइनली बलड लाइन एंड ब्राउलिंग ब्रोड्स का मेंस वोर गिम मेच सर्वाइवर सिरीज प्रीमियम लाइव इवेंट में हो चुका है और दोस्तो इसकी एंडिंग काफी कमाल की थी काफी इमोशनल थी तो जानेंगे पूरे मेच को डिटेल में अगर आपने मेच देखा है या नहीं देखा है तो प्लीज वीडियो एक बार एंड तक देख लो तो चलिए सरू करते हैं तो मेच याँ पर सुरू होता है एक तरफ जे उसो होते हैं दूसरी तरफ ओते हैं बुच जिसके बाद रेट्ज को मार रहा है यहाँ पर टेबल्स चेर्स सबका यूज हुआ है मेच में और दोस्तों मेच की एंडिंग सेमी जेन के लिए थोड़ी इमोशनल थी क्योंके दोस्तों मेच के एंड में केविन ओवन्स स्टनर लगा कर पिन करते हैं ट्राइवल चीफ रोमेन रेंग्स को लेकिन वहाँ पर रीफरी काउट करता है तब सेमी जेन रीफरी को पकड़ लेता है और यहाँ पर केविन ओवन्स एंड सेमी जेन फेस टू फेस होते हैं जिसके बाद सेमी जेन केविन ओवन्स को लो बलो लगाते हैं और फिर ट्राइवल चीफ रोमन रेंग से प्रमिसन लेते हैं अपने फिनिसर मूव को यूज करने की और यहां पर हलूलू किक लगाते हैं सेमी जेन केविन ओवन्स को और फिर जे उसो टोप रोप से अपना फिनिसर लगाता है सप्लेस और जे उसो केविन ओवन्स को पिन कर बाकि दोस्तो रोमोन रैंग्स को मेज के एंड होने के बाद भी थोड़ा बाउत सक्ता लेकिन सेमी जेन ने सब कुछ कलियर कर दिया तो अगर आप लोगों ने ये मेज देखा है तो जल्दी से कॉमेंट करके अपने थोड़्स बताओ इस मेज पर एंड दोस्तो वीडियो ल